आपका स्वागत है National Updates की एक और वीडियो में। चलिए देखते हैं आज के महत्वपूर्ण अपडेट्स। पहली अपडेट Noida film city से है, जहां दोस्तों Yamuna expressway industrial development authority ये जल्दी 1000 एकड़ में बनने वाली प्रस्तावित फिल्म सिटी के लिए बिड्स इनवाइट कर सकते हैं। यहां पर करीब 10,000 करोड़ की इन्वेस्टमेंट एस्टिमेटेड की गई है। सैटरडे को उत्तर प्रदेश सरकार ने इससे रिलेटेड आरईपी और आरएफक्यू और कॉन्सेशन एग्रीमेंट को, जो कि इंटरनेशनल कंसल्टेंट सीबीआरई ने बिड प्रोसेस के लिए तैयार किया था, इसको अप्रूव किया है। यहाँ पर ईडा के सीईओ के अकॉर्डिंग दिसंबर 8 तारीख को प्री बिड मीटिंग ऑर्गेनाइज की जाएगी। सीबीआरई के प्रपोजल के तहत फिल्म सिटी के पहला फेज 2024 तक पूरा हो जाएगा, जो कि करीब 230 एकड़ का होगा। इसके अलावा दो हज़ार अट्ठाईस उनतीस तक फिल्म सिटी पूर्ण रूप से बनकर तैयार हो जाएगी। करीब सात से आठ सालों के अंदर ये फिल्म सिटी तैयार होगी। यहाँ पर दोस्तों चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ ने कई सारी नई चीजें ऐड की हैं, जैसे कि यहाँ पर एक इंफोटेनमेंट सिटी का डेवलपमेंट किया जाएगा, जो कि फिल्म सिटी का हिस्सा होगा, जहाँ पर कई सारे लोगों को इन्वाइट किया जाएगा। Next update Mumbai Nagpur bullet train project से है, जहां एनएचएसआरसीएल ने रिपोर्ट किया कि करीब 766 kilometre long Mumbai Nagpur bullet train project, ये जो कॉरिडोर बनने वाला है, इसका नेक्स्ट ईयर में डीपीआर सेंट्रल गवर्नमेंट को अप्रूवल के लिए भेजा जाएगा। यहाँ पर दोस्तों Mumbai Nagpur bullet train project इससे संबंधित डीपीआर पे निर्माण कार्य चल रहा है। कई सारे सर्वे कंडक्ट किए गए, जैसे कि यहाँ पर एरियल सर्वे, लिडार सर्वे, इसके अलावा सोशल इम्पैक्ट असेसमेंट और एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट, इन सबको तैयार कर लिया गया है। बस दोस्तों डीपीआर जल्दी कंप्लीट होने वाला है। दोस्तों Mumbai Nagpur bullet train corridor Maharashtra के 10 जिलों से गुजरेगा। ये महाराष्ट्र के दो मेन सिटीज को कनेक्ट करेगा। यहाँ पर लैंड एक्विजिशन रिक्वायर्ड है। इस हाई स्पीड रेल कॉरिडोर को मुंबई नागपुर समृद्धि महामार्ग इसके समानांतर बनवाया जाएगा। यहाँ पर दोस्तों महाराष्ट्र की बात करें, यहाँ पर लैंड एक्विजिशन प्रोसेस काफी हार्ड है। जैसे कि हमने देखा कि मुंबई अहमदाबाद बुलेट ट्रेन के लिए बहुत ही कम लैंड की रिक्वायरमेंट थी, लेकिन अभी इतने साल हो गए हैं महाराष्ट्र सरकार ने लैंड एक्विजिशन प्रोसेस तेज नहीं किया है। फिलहाल दोस्तों आने वाला समय बताएगा कि मुंबई नागपुर यहाँ पर भूमि अधिग्रहण कितनी तेजी से होगा। नेक्स्ट अपडेट Bihar से है, जहां दोस्तों सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा आमास दरभंगा एक्सप्रेसवे इसके टेक ओवर के बाद road construction department Raxaul Kolkata via Patna expressway और बक्सर भागलपुर एक्सप्रेसवे इसको भी सेंट्रल गवर्नमेंट के अप्रूवल की रिक्वायरमेंट है। अभी दोस्तों Bihar के अंदर कोई भी एक्सप्रेसवे ऑपरेशनल नहीं है। Central ministry of road transport and highway अगर इन प्रपोजल्स को क्लियर कर देगा तो Bihar के पास जल्द ही तीन एक्सप्रेसवे होंगे, जिसमें आमास दरभंगा एक्सप्रेसवे सबसे पहले ऑपरेशनल होगा। दोस्तों आमास औरंगाबाद दरभंगा एक्सप्रेसवे इसके लिए लैंड एक्विजिशन भी शुरू हो गया है। यहाँ पर दोस्तों रिपोर्ट्स की बात करें, बक्सर भागलपुर एक्सप्रेसवे जिसकी लेंथ करीब 350 किलोमीटर है, वहीं रक्सावल टू कोलकाता एक्सप्रेसवे इसको भारतमाला परियोजना के फेज टू का हिस्सा बनाया जा सकता है और इसका हिस्सा बनने के बाद जैसे भारतमाला परियोजना फेज टू शुरू होगी, यहाँ पर दोस्तों काम शुरू हो सकता है। रिपोर्ट्स के तहत आमास दरभंगा एक्सप्रेसवे जो कि 189 किलोमीटर लंबा है, इसका लैंड एक्विजिशन फाइनल स्टेज में है, जबकि रक्सावल कोलकाता एक्सप्रेसवे इसको सेंट्रल गवर्नमेंट के क्लियरेंस की जरूरत है। इसके अलावा बक्सर टू दरभंगा एक्सप्रेसवे इसको सेंट्रल गवर्नमेंट की नोट की जरूरत है। अभी सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसको टेक ओवर नहीं किया है। नेक्स्ट अपडेट वैक्सीन के एक्सपोर्ट से है, जहां दोस्तों देश के अंदर वैक्सीनेशन काफी अच्छे से चल रहा है। जो सरकार ने टारगेट बनाया था उस हिसाब से काम चल रहा है। बहुत ही जल्द यहाँ पर 100% वैक्सीनेशन कंप्लीट हो जाएगा। दोस्तों यूनियन गवर्नमेंट ने सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को करीब 50 लाख कोविड 19 वैक्सीन एक्सपोर्ट करने को अलाउ किया है। अब दोस्तों जल्द ही कोविशील्ड के डोसेस यूएन के कोवैक्स ग्लोबल वैक्सीन प्रोग्राम इसके तहत नेपाल, तजाकिस्तान, मोजाम्बिक्यू समेत तीन से चार देशों को एक्सपोर्ट की जाएँगी। इसमें बांग्लादेश भी शामिल है। सबसे पहले ये डोसेस नेपाल को भेजी जाएँगी। 24 नवंबर को नेपाल को कोविशील्ड की नई डोसेस भेजी जाएँगी। इसके अलावा दोस्तों अक्टूबर को करीब 10 लाख कोविशील्ड की डोसेस नेपाल, म्यांमार, बांग्लादेश इन सबको सेंट्रल गवर्नमेंट की मैत्री प्रोग्राम के तहत एक्सपोर्ट किए गए थे। तो दोस्तों ये भारत के लिए काफी अच्छा है इन देशों को एक्सपोर्ट करना। ये सभी देश चाइनीज मेड वैक्सीन से ज्यादा भारत की वैक्सीन को प्रेफर कर रही हैं, जो कि भारत के लिए काफी अच्छा है। नेक्स्ट अपडेट E-Shram पोर्टल से है, जहां दोस्तों करीब 20 नवंबर 2021 तक आठ दशमलव चार तीन करोड़ अनऑर्गेनाइज सेक्टर के वर्कर्स ने E-Shram पोर्टल पे अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट किया है। दोस्तों 26 अगस्त 2021 को E-Shram पोर्टल लॉन्च किया गया था। फिलहाल दोस्तों इन कुछ महीनों के अंदर रजिस्ट्रेशन काफी तेजी से हो रहा है। अगर पिछले 12 हफ्तों की बात करें तो यहाँ पर बहुत ज्यादा रजिस्ट्रेशन हुआ है। सबसे ज्यादा रजिस्ट्रेशन उत्तर प्रदेश और वेस्ट बंगाल से हुआ है। उसके बाद अगर देखा जाए मॉडरेट रजिस्ट्रेशन की तो छत्तीसगढ़, झारखंड, Bihar, पंजाब यहाँ पर मॉडरेट अमाउंट में रजिस्ट्रेशन हुआ है। यहाँ पर अगर रिपोर्ट्स की बात करें तो 53% agriculture worker, 12% construction worker, 8% domestic and household worker, 3% manufacturer, 6% apparel worker. यहाँ पर दोस्तों 91% वर्कर्स की इनकम पर मंथ 10,000 से बिलो है। इसके अलावा 0.61% वर्कर ऐसे हैं जिनकी इनकम 21,000 से ज्यादा है पर मंथ। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन की रिपोर्ट देखें 52% फीमेल है और 48% मेल है। दोस्तों E-Shram पोर्टल काफी महत्वपूर्ण है, खासकर हमारे अनऑर्गेनाइज सेक्टर के वर्कर्स के लिए। सरकार ने टारगेट बनाया है कि करीब 38 करोड़ E-Shram पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन हो। इतने ज्यादा अनऑर्गेनाइज लेबर का रजिस्ट्रेशन सरकार चाहती है। काफी तेजी से रजिस्ट्रेशन हो रहा है और कंफर्मेशन के बाद उन्हें E-Shram कार्ड भी मुहैया करवाया जाएगा। दोस्तों ये काफी जरूरी है हमारे अनऑर्गेनाइज वर्कर्स को जरूरी समय पे सरकार द्वारा मदद पहुंचाने के लिए। जिस प्रकार महामारी के समय में हमारे अनऑर्गेनाइज वर्कर्स को काफी समस्या झेलने को मिली थी, उस प्रकार की समस्या उन्हें झेलनी ना पड़े, इसलिए दोस्तों इसे लॉन्च किया गया है। और सरकार को उम्मीद है कि इससे अनऑर्गेनाइज सेक्टर के वर्कर्स को बहुत ज्यादा लाभ होगा और बहुत सारी स्कीम डिफरेंट डिफरेंट मंत्रालय को, जैसे कि यहाँ पर हम देख सकते हैं कि अलग-अलग सेक्टर्स के वर्कर हैं, तो इस प्रकार जो उनका मंत्रालय है उनके लिए नई नई स्कीम बनाएगा, उसमें अनऑर्गेनाइज वर्कर्स को भी फायदा हो, इस पर भी काम किया जाएगा। चलिए देखते हैं STARTUP news, जहां Delhi based D to C brand Sleepy Owl Coffee इसने मंडे को करीब 6.2 मिलियन डॉलर की फंडिंग रेज की है। सीरीज ए में बात करें तो ये फंडिंग इसने रुकाम कैपिटल, डीजेडी कंज्यूमर इससे रेज की है। इसके अलावा एग्रीकल्चर STARTUP फसल इसने 4 मिलियन डॉलर की फंडिंग रेज की है और इसी के तहत ये अपना एक्सपेंशन भारत के अन्य क्षेत्रों और साउथ ईस्ट एशिया में करेगा। सो गाइस आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद आपका ये वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।